मैंने बहस की शुरुआत में कहा था कि मैं अंत में ये जरूर बताऊंगा कि और बेहतर क्या हो सकता था जिससे परिणाम यही आ जाता, बल्कि इससे भी बेहतर आता और तरीका भी थोड़ा ज्यादा सॉफ्ट हो जाता। हमने दान किया या हमसे ले लिया गया, दोनों में रकम समान भी हो तो भी दोनों का मन पर असर अलग-अलग है। हमने दान किया स्वेच्छा से, उससे का एक अलग संदेश है मन पर
जी,
और कटौती हो जाए उसका दूसरा अर्थ है। एक बेहतर रास्ता अगर ब्यूरोक्रेट चाहते इसको और ज्यादा सलाहियत से लिया होता इस मसले को तो कर सकते थे। इन सारे महासंघों के साथ बैठते, मैं आलोक जी से कहूंगा भविष्य में चलो अब जो हो गया तो हो गया, आगे से ये समझ नौकरशाहों को दीजिए, सबके साथ बैठते, एक प्रपोजल मूव करते कि जब तक ये कोरोना का संकट चलेगा चार दिन की तनख्वाह महीने में हम लोग सरकार को देंगे।
जी।
एक ज्वाइंट ड्राफ्ट बनता, उस पर सारे महासंघों के दस्तखत होते, प्रदेश के अधिकारी जो वित्त वगैरह देख रहे हैं ये विभाग, उनके दस्तखत होते, उसका रूप स्वरूप ज्यादा नहीं अच्छा होता, पैसा तब भी इतना ही आ जाता जितना ये भत्ता वो भत्ता काट के आया आएगा, आज ही आ जाता, ज्यादा खूबसूरत बात होती। इसीलिए मैं कहता हूं कई बार बाबू लोग गड़बड़ करा देते हैं, उसे सतर्क रहना चाहिए। अब बात आई भविष्य की, आज नहीं तो कल राज्यों को सर्वाधिक राजस्व देने वाले दो विषय खुल जाएंगे। Lockdown पूरा देश में से पूरी तरह उठे नहीं उठे, लेकिन ये मेरी भविष्यवाणी लिख लो, आबकारी और खनन। आप 40% सेस लगाओ आबकारी पर, कौन रोक रहा है? जिसको पीना है भुगतेगा, देगा। उससे ज्यादा बिक्री तो गंगा जल की भी नहीं होती, चरणामृत की भी। आप खोलो तो, और आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों खुलेगा ही ना।
जी।
क्या वहां से राजस्व नहीं आएगा? बेहतर तरीका है। और भले लोग तारीफ भी करेंगे, भले लोग आशीर्वाद भी देंगे कि अच्छा किया महंगी कर दी, अब कम पिएगा आदमी, बवाल कम करेगा। खनन एक बड़ा राजस्व का रास्ता है, अगर उसमें भ्रष्टाचार नहीं हो खनन में तो खनन बहुत बड़ा रास्ता है किसी भी प्रदेश के राजस्व के लिए।
जी।
वो तो मुश्किल ये है कि 100 में 75 नंबर दो में ही निकल जाते हैं, 25 का मामला बनता है, पूरे 100 का बने तो कुबेर का खजाना है, वहां से भी काम हो सकता था।
बिल्कुल।
और एक बात कहता हूं
जी।
जो मैंने बीच में कही थी जब हरकिशोर बाबू जुड़े थे, डेढ़ साल डीए नहीं देना है, ठीक है, इसको अगर एक जैसे नोट पर लिखा होता है ना कि भाई मैं वचन देता हूं धारक को, एक ये हो जाता है कि भाई ठीक है 2022 के वित्तीय वर्ष से सही, 23 के वित्तीय वर्ष से सही, आपका ये पैसा हमारे पास है धरोहर के रूप में, ब्याज तो नहीं देंगे इस पर, लेकिन मूल वापस कर देंगे जैसे स्थिति सुधरेगी।
जी।
एक अच्छी बात हो जाती, सबका मन रह जाता, लक्ष्य फिर भी वही साध लेते हम, लक्ष्य साधने में कोई दिक्कत नहीं। और जितनी अपर क्लास के उपयोग की चीजें हैं उनमें हम टैक्स बढ़ा सकते हैं, उनमें दूसरे प्रतिबंध लगा सकते हैं ताकि राजस्व ज्यादा आए।
जी।
और सबसे बड़ी बात जो मैं कहता हूं, मैं इस बात से शत प्रतिशत सहमत हूं कि जब सब कुछ बंद है तो सरकार के पास पैसा आए तो आए कहां से, इसलिए मैं इस निर्णय के विरोध में नहीं हूं। भाई पैसा के पेड़ पर तो लगा नहीं कि हिला के तोड़ लाए, ना कि छपरा है।
जी।
जब कोई टैक्स आ ही नहीं रहा तो कहां से हो। लेकिन हां, मैं इस निर्णय की प्रक्रिया पर जरूर कहूंगा, यह प्रक्रिया और बेहतर की जा सकती थी। जो बात शर्मा जी अंत में कह रहे थे, ओपी शर्मा साहब पुराने नेता है शिक्षकों के उत्तर प्रदेश के, कि मन पर चोट नहीं लगती, मन भी बचता और गणित भी दुरुस्त रहता।
हम्म। जी।
क्या दिक्कत थी? एक महीने में चार दिन, साल में अड़तालीस दिन का वेतन सम्मानपूर्वक आप लेते, कहते भाई हफ्ते में एक दिन इस कोरोना क्राइसिस के लिए पे कर दीजिए, महीने में चार दिन। लोग तैयार होते, एक गर्व की अनुभूति होती कि हमने अपने देश के लिए, अपने प्रदेश के लिए संकट काल में कुछ किया।
जी। बिल्कुल।
और लोग करना चाहते हैं। आलोक भाई, ऐसा नहीं, हम लोगों ने शास्त्री जी के दौर का हिंदुस्तान की कहानी सुनी है। माता बहनों ने मंगलसूत्र बेच दे दिया, झुमका दे दिया, कंगन दे दिए प्रधानमंत्री सहायता कोष में। शास्त्री जी ने कहा एक टाइम भोजन करो, देश एक टाइम भोजन करने लगा। ये वो भारत है, लोग अपने हैं, जरूरत है इनको संवेदना के साथ भरोसे में रखने की। धन्यवाद।